केंद्र सरकार ने महेंगाई पर लगाम लगाने के लिए कमर कसली है। उसने दलहन व्यापारियों की चेतावनी दी है कि आने वाले दिनों में अगर तूर और उड़त की कीमतों में औसत से ज्यादा बढ़ोतरी होती है तो उनके खिलाफ कड़ी कारवाई की जाएगी। उपभोकता मामलों के मंत्राले के सचिव रोहित कुमार सिंग ने कहा कि अगर हम उतपादन और बफर स्टॉक पर विचार करें तो चने का प्रयाप्त स्टॉक है। ऐसे में चने को लेकर कोई समस्या नहीं है। लेकिन कुछ लोग गलत माहौल बनाने की कोशिश कर रहे हैं कि चने की भी कमी होने वाली है, जो की गलत है। रोहित कुमार सिंग ने कहा कि इस गलतफमी में मत रहिए कि चने की कमी होगी। देश में चने का परयाप्त उतपादन हुआ है और परयाप्त बफर स्टॉक भी उपलब्ध है। चने के मोर्चे पर चिंता का कोई कारण नहीं ह उन्होंने कहा कि रभी सीजन में दलहन उत्पादन का लगभग 65 प्रतिशत हिस्सा होता है, जो मुख्य रूप से चना द्वारा संचालित होता है। पिछले पांच वर्षों में रभी के दोरान उसत बुआई 160 लाख हेक्टेर है, जिसमें चने का क्षेत्र लगभग 105 लाख हेक्टेर था। उन्होंने कहा कि इस साल भी सीडिंग 5 साल के उसत के बराबर ही है। सचिव रोहित कुमार सिंग ने कहा कि इस वर्ष चना 104.74 लाख हेक्टेर में बोया गया है, जो सामानिक शेत्रफल 1.92 लाख हेक्टेर से अधिक है। लेकिन पिछले साल के 110.71 लाख हेक्टेर से कम है। इसी तरह मसूर की बुआई 19.6 लाख हेक्टेर में हुई है, जो लगभग 13-14 प्रतिशत की वृद्धी है। जबकि मसूर का उत्पादन लगभग 13-14 लाख टन है और खपद 20-22 लाख टन है। सिंग ने कहा कि इस साल हमारा मसूर उत्पादन अधिक है और आस्ट्रेलिया, कनाड़ा और अन्य उत्पादक शेत्रों में अंतरराश्ट्रिय बाजार में भी अच्छी उपलब्धता उन्होंने कहा कि मसूर के मोर्चे पर कोई चिंता नहीं है। सिंग ने कहा कि उड़त के मामले में रकबे में 10-11 प्रतिशत की गिरावट आई है और मांगा पूर्ती में अंतर लगभग 7.5-7.8 लाख टन है। उनकी माने तो हमारा सारा आयात म्यामार से होता है। हम सिंग ने आगे कहा कि तूर के मामले में भी भारत को म्यामार के साथ दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। अगर यह अटकल जारी रहती है और तूर की कीमतें अनुचित कारणों से बढ़ती हैं तो हमें अगले 2-4 दिनों में कड़े फैसले लेने पड़ सकते हैं। हम यह अनिवारे कर सकते हैं कि केवल सरकार ही आयात करे। उन्होंने कहा कि हम पिछले 15 दिनों से कीमतों पर नजर रख रहे हैं। मैं आपको चेतावनी देता हूं कि यदी तूर और उड़त में सक्टे बाजी जारी रहती है यह अनुचित और अनावशक है। सिंग ने कहा कि सरक सकार दालों की मांगा पूर्ती पर अनुमान लगाने की कोशिश कर रही है। ब्यूरो रिपोर्ट मार्किट टाइम्स टीवी